अब हम यहाँ पर File tab जो है उसे हम देखेंगे। तो File tab आपको ये दिखाई देगा यहाँ पर सबसे लास्ट में, आप देख पा रहे होंगे ये File tab है। इस File tab को हम क्लिक करेंगे। तो इस File tab के बारे में अब मैं आपको बताना चाहूँगा। तो File tab को हम क्लिक करते हैं। अब जैसे ही हम File tab को क्लिक करते हैं, यहाँ पर ये एक स्टार्ट स्क्रीन जो है, जिसको हम स्टार्ट स्क्रीन स्क्रीन जो है वो दिखाई दे रहा है आपको। यहाँ आप देखेंगे सबसे पहले आपको टेम्पलेट्स दिखाई दे रही है कई सारी। तो आप जो भी अगर आपको टेम्पलेट लेना है वो यहाँ से आप ले सकते हैं। साथ ही यहाँ आप देखेंगे रिसेंट में आप देखेंगे कि जो भी आपने प्रेजेंटेशन बनाए हैं वो सब आपको यहाँ दिखाई देंगे। ये प्रेजेंटेशन आप देख सकते हैं। अब ये जो पिंड है, पिंड कौन से होंगे, जो भी आप यहाँ से आप चाहते हो कि ये जो मेरा प्रेजेंटेशन चल रहा है इस प्रेजेंटेशन को मैं पिन कर दूं, और जब पिन में करूंगा तो क्या होगा कि वो आपको यहाँ पर दिखाई देगा, तो आपको सर्च करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। जैसे आप पावर पॉइंट ओपन करेंगे, ओपन करते ही आपको यहाँ पर दिखाई देगा। तो ये हमेशा के लिए ये पिन हो जाएगा। मान लीजिए कि आपके पास 10 प्रेजेंटेशन आपने बनाया है और 10 में से आपने पाँच जो भी प्रेजेंटेशन आपको बाद में भी जरूरत है उन्हें आप अगर पिन कर देंगे तो अगला अगर दूसरा प्रेजेंटेशन भी आप ओपन करेंगे और आप चाहते हैं कि उसी समय जो है वो पुराना वाला भी प्रेजेंटेशन यहाँ ओपन हो और वो आपका पिन में आप जब उसे कर देंगे उस समय तो यहाँ पर लिस्ट में आपको वो दिखाई देगा। तो देखेंगे हम किस तरह से, जैसे ये एक मैंने बनाया है यहाँ पर, इसको मैं पिन कर देता हूँ। तो अब देखेंगे हम जैसे इसे पिन करेंगे तो यहाँ पर आपको ये पिन जो है वो दिखाई देगा। तो अब यहाँ जो भी लेक्चर में ओपन करना चाहता हूँ उसे जो भी पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन में ओपन करना चाहता हूँ वो हो जाएगा। तो ये पिन का यूज हुआ। फिर उसके बाद में यहाँ मोर थीम आप देखेंगे, मोर थीम में आपको कई सारी थीम्स दिखाई दे रही है। अगर ब्लैंक प्रेजेंटेशन हमें लेना है तो यहाँ से यूज करेंगे। आ, बाकी यहाँ पर कई सारे आपको दिखाई दे रहे हैं, आ, बहुत सारे आपको प्रेजेंटेशन की टेम्पलेट्स आपको दिखाई देगी। यहाँ आप सर्च भी कर सकते हो अलग अलग थीम के अकॉर्डिंगली कि आपको एजुकेशन चाहिए या कॉर्पोरेटिव कॉर्पोरेट के हिसाब से चाहिए, तो वो आप यहाँ से देख सकते हैं। अलग अलग तरह के आपको यहाँ दिखाई देंगे। तो मैं एक ओपन करके बताता हूँ। जैसे मैं इसे ओपन करता हूँ। अब जैसे आप इसे करेंगे तो ये आपको पूरा बता देगा, इसकी टेम्पलेट है ये इस तरह की, ये आपको टेम्पलेट दिखाई दे रही है। अगर आपको इसे यूज करना है तो क्रिएट पर क्लिक करेंगे।
तो क्रिएट पे आप क्लिक करेंगे तो ये टेम्पलेट को आप यूज़ कर सकते हैं। आप देख पा रहे हैं ये टेम्पलेट हमने जो है वहाँ से यूज़ कर किया है। और इस तरह से आप जो है टेम्पलेट, जो भी नई टेम्पलेट लेना चाहते हैं वो यहाँ से ले सकते हैं। कई सारी और बाकी यहाँ पर अगर आप इसमें चेंज करना चाहते हैं तो वो भी हम कर सकते हैं। तो ये टेम्पलेट किस तरह से यूज़ की जाती है वो मैंने आपको बताया। अब यहाँ से आप देख सकते हो मोर थीम में अगर हम जाते हैं तो कई सारी थीम्स आपको दिखाई देगी, अलग-अलग तरह की थीम्स है, जो भी आप यूज़ करना चाहते हैं वो यहाँ से कर सकते हैं। फिर अगर कोई भी फाइल आप ओपन करना चाहते हैं तो यहाँ से ऑलरेडी जो फाइल आपके पास या तो है या फिर ब्राउज में जाके आप जो है जहाँ पे भी आपने लोकेशन दे रखी है उस प्रेजेंटेशन की जहाँ सेव किया होगा उसे आप ओपन करना चाहते हैं तो यहाँ से ये ओपन हो सकता है। तो यहाँ ये ओपन का ऑप्शन है। फिर इन्फो पे हम जाते हैं। इन्फो पे हम क्या कर सकते हैं, यहाँ सबसे इम्पोर्टेंट होता है कि अगर मैं ये जो पावर पॉइंट है इसकी इंफॉर्मेशन आपको ये बताएगा, जैसे प्रॉपर्टी कितनी साइज है इसकी, नंबर ऑफ स्लाइड्स कितनी है इसमें, तो टाइटल क्या है उसका, ये सभी आपको यहाँ दिखाई देगा, ऑथर वगैरह सभी। साथ ही यहाँ अगर आप चाहते हैं कि इस पूरी जो पावर पॉइंट है इसको पासवर्ड प्रोटेक्ट अगर मुझे करना है, तो पासवर्ड प्रोटेक्ट अगर मुझे करना है तो यहाँ क्या करूँगा, एनक्रिप्ट विथ पासवर्ड इसे मैं आ, करता हूँ। ये पासवर्ड मैं ऑलरेडी दे रखा है, जो भी आप देना चाहेंगे यहाँ से आप दे सकते हैं one two three four five six seven eight nine, जैसे मैंने ये पासवर्ड दिया। तो आप जो भी देना चाहते हैं दे सकते हैं। एक बार री इंटर पूछेगा वो, तो मैंने री इंटर कर दिया। और इस तरह से आप जो है इस पूरी पीपीटी को पासवर्ड प्रोटेक्ट कर सकते हैं। तो ये पासवर्ड प्रोटेक्ट इससे आप कर सकते हैं। साथ ही शेयर करना चाहते हैं तो आप इसे कर सकते हैं। और अब यहाँ पे सेव बटन पर हम क्लिक करेंगे तो ये फाइल जो है सेव हो जाती है। सेव एज बटन जो है आ, उससे क्या होगा कि जैसे आप इसे आ, इस फाइल को सेव एज का मतलब ये होता है कि जैसे आपने सेव कर दिया है इसे, अभी होलकर नाम से मैंने सेव कर दिया है, अब मैं चाहता हूँ कि इसका नाम जो है वो चेंज किया जाए, इसी फाइल का सेम फाइल का नाम चेंज करके किसी और लोकेशन पे देना है, या फिर इसका जो फाइल का टाइप जो है वो भी मुझे चेंज करना है। तो सेव एज में हम जाते हैं, तो सेव एज में आप फाइल का नाम भी चेंज कर सकते हैं, जैसे होलकर वन कर देता हूं मैं इसे, फाइल का नाम चेंज करके। और यहाँ पर आपके पास जब एक्सटेंशन में आप देखेंगे तो कई सारे आपको दिखाई देगा, जैसे सेव एज मैं पीडीएफ के फॉर्मेट में इसे करना चाहता हूँ, पावर पॉइंट टेम्पलेट में करना चाहता हूँ, एमपीजी मतलब कई सारे आपको जेपीजी में करना चाहता हूँ मैं पिक्चर के रूप में, तो वो भी हो सकता है। तो पीडीएफ फॉर्मेट में अगर मैं करना चाहता हूँ तो इसे मैं सेव कर दूँ।
तो इस तरह से ये सेव एज का उपयोग होता है यहाँ पर। फिर प्रिंट प्रीव्यू आप देखना चाहते हैं तो ये प्रिंट प्रीव्यू आपको दिखाई देगा, यहाँ से आप प्रिंट भी कर सकते हैं। तो ये जो मैंने सेव किया है इसे एज ए पीडीएफ वो आपको दिखाई दे रहा है। वापस हम चलते हैं यहीं पे, और एक्सपोर्ट और इनका जो यूज़ है वो मैं आपको कुछ समय बाद जो आने वाले लेक्चर है उसमें बताऊंगा। तो इस तरह से आप देख सकते हैं। ये और नई अगर आपको कोई फाइल चाहिए तो न्यू पे गए, यहाँ से ब्लैंक प्रेजेंटेशन मैंने क्लिक किया तो ये इस तरह से हमारे पास नया जो फाइल है वो क्रिएट हो जाता है। तो ये मैंने आपको File tab का यूज करना बताया कि ये File tab जो है वो उसका यूज क्या है। तो अब अगले लेक्चर में हम देखेंगे और भी इससे जुड़ी हुई काफ़ी सारी चीज़ें हम देखेंगे, रिबन देखेंगे उसमें।